वेलकम दोस्तों, बात कर रहे हैं बिहार के लॉकडाउन की। अगर बात करें बिहार के लॉकडाउन की तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि 9 तारीख से सब कुछ यहाँ पे ओपन होने वाला है, ऐसा सभी को पता है दोस्तों। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ी खबर आई है कि ओपन तो किया जाएगा लेकिन सभी चीज़ें ओपन नहीं की जाएंगी। यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें, कुछ कुछ चीज़ों पे छूट मिल रही है, बाकी संभावना पूरी यहाँ पे बताई जा रही है कि लॉकडाउन को थोड़ा सा और बढ़ाया जाएगा। लेकिन ये बात निश्चित है कि कुछ कुछ चीज़ों पे छूट मिलेगी। क्या चीज़ों पे छूट मिलने वाली है, क्या स्कूल खुलेंगे, क्या वा, क्या वाहन को छूट मिलने वाली है, क्या क्या चीज़ों को छूट मिलने वाली है, वो सारी चीज़ों पे बात करेंगे दोस्तों। वीडियो को बहुत ही इन्फॉर्मेशनल होने वाला है, वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करके वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए। जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता है कि लॉकडाउन पाबंदी हटाने पर निर्णय आज होने वाला है, आज एक मीटिंग होने वाली है कि नौ तारीख को जब बिहार में लॉकडाउन खुलेगा तो क्या क्या चीज़ें यहाँ पे ओपन की जाएंगी और क्या क्या चीज़ों पे फिर भी पाबंदियाँ यहाँ पे लगी रहेंगी। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि बिहार में 9 जून से लॉकडाउन का स्वरूप, इसकी अवधि क्या होगी, इस पर मंगलवार को फैसला होने वाला है। यानी कि आज मंगलवार है और आज ही इस पर फैसला होने वाला है। नीतीश मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मंत्रियों और पदाधिकारियों से विचार विमर्श करेंगे, इसके बाद लॉकडाउन को लेकर निर्णय लेंगे। यानी कि एक बहुत ही बड़ा लेवल का जो है वो मीटिंग होने वाला है यहाँ पे। और यहाँ पे जो मैनेजमेंट ग्रुप है, जो कि प्रबंधन ग्रुप है, जो कि सारा कुछ लॉकडाउन को मैनेज करता है, ये भी उस मीटिंग में होने वाला है। और ये सब भी, ये सब बड़े पदाधिकारी भी उस मीटिंग में होने वाले हैं। और यहाँ पे ये जो लॉकडाउन फाइव, यानी कि ये जो नौ तारीख से लगेगा, इसको लॉकडाउन फाइव का नाम दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एक तरह से ये अनलॉक भी है कि सब कुछ लॉकडाउन सेम नहीं रहेगा और कुछ कुछ यहाँ पे चीज़ों पे छूट भी मिलने वाली है। लिखा है कि जानकारी के अनुसार लॉकडाउन का विस्तार किया जा सकता है। दोस्तों जैसा कि आप लोग यहाँ साफ देख सकते हैं कि लॉकडाउन का विस्तार यहाँ पे किया जा सकता है, ये पूरा का पूरा चांस है। यहाँ पे लॉकडाउन फाइव में कई तरह की छूट मिलने की उम्मीद है दुकानों खुलने के समय। और देखिए यहाँ पे जो दुकान खोलते हैं लोग, वो दुकान खोलने का समय उनका बढ़ाया जा सकता है कि मतलब पहले एक होता था लिमिट कि आप इतने बजे से इतने बजे तक ही इन दुकानों को खोल सकते हैं, लेकिन अब या इसका टाइम जो है उसको बढ़ाया जाएगा। और यहाँ पे साथ ही आवागमन के संबंधित, यानी कि आने जाने जो ट्रांसपोर्ट है उसमें भी बहुत सारा छूट मिलने का संभावना है। और ये सारा का सारा जो है मीटिंग में निकल के सामने वाला है। आज मीटिंग होनी है और जो भी मीटिंग का जो निर्णय होगा वो सारा का सारा दोस्तों आप लोगों को बताया जाएगा इस चैनल के माध्यम से। अगर इस चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हुए हैं तो नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसे दबा के हमारे इस चैनल से जुड़ जाइए ताकि आने वाला कोई भी अपडेट आपको सबसे पहले मिलता रहे। और देखिए दोस्तों अभी तक तो ये बात तो कंफर्म है कि पूरी तरीके से लॉकडाउन यहाँ पे नहीं हटने वाला है जब तक कि कोरोना का जो केस है वो बिल्कुल ही डाउन चला जाए, एकदम ना के बराबर हो जाए। और अभी भी केसेस हैं, इसलिए ये सारा हमारे लिए किया जा रहा है। हाँ, इसके बहुत सारा, बहुत सारा इसका डिमेरिट भी है, लेकिन अब जो जिस तरह के केसेस हैं उस तरह के यहाँ पे निर्णय लिए जा रहे हैं। दोस्तों मिलते हैं अगले अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।